Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों ये एनसीईआरटी का मैथ है, Class 7 का मैथ है, एक्सरसाइज 1.1 लास्ट दो क्वेश्चन बचा हुआ है। कल ये जो है इसमें जितना क्वेश्चन था 8 तक वो सारा क्लियर हो गया है। लास्ट दो क्वेश्चन है, यहाँ पे 9 है और 10 है। तो इन दोनों क्वेश्चन में 9 जो है वो इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे ये जो बंदर वाला क्वेश्चन जो दिया हुआ है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ये बंदर वाला क्वेश्चन ज़्यादा उलझाने वाला क्वेश्चन है, पता नहीं ये क्वेश्चन कब हटेगा। सरकार जो है इस क्वेश्चन को हटाती भी नहीं है और ये बंदर ज़्यादातर स्टूडेंट्स को परेशान कर चुका है। जब मैं पढ़ता था उस समय तो ये बंदर नहीं था, लेकिन जब मैं पढ़ाने लगा उस समय मुझे ये बंदर मिला और काफ़ी परेशान कर दिया। इसलिए ज़्यादातर स्टूडेंट इसमें परेशान हो जाते हैं। क्वेश्चन भी काफ़ी लंबा है, तो हम लोग पहले इसको Solve कर लेते हैं। ये थोड़ा ईजी क्वेश्चन है। यहाँ पे ये ईजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको प्रॉब्लम हो सकता है अगर आप माइनस प्लस का जो कॉन्सेप्ट है आप उसको अगर नहीं समझें अभी तक तो फिर प्रॉब्लम होगा, क्योंकि माइनस प्लस का कॉन्सेप्ट जो है लंबे समय तक बच्चे नहीं समझ पाते हैं। 9 ले लेते हैं, यहाँ पे ए नंबर दिया हुआ है, ए नंबर, तो ये इस साइड का और इस साइड का दोनों का वैल्यू निकालना पड़ेगा, उसके बाद पता चलेगा कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो वैल्यू निकालना, ऐसे तो मैं डायरेक्ट वैल्यू यहाँ पे निकाल सकता हूँ और डायरेक्ट चिन्ह लगा सकता हूँ, लेकिन आपको मैं बना के दिखा देता हूँ ताकि आप बेहतर समझ जाएँ। यहाँ पे माइनस एट है, ब्रैकेट में बंद कर दिया है इसको, प्लस और माइनस फोर ये हो गया। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, प्लस हम इधर भी रख लेते हैं इसको, माइनस एट इसको रख लेते हैं और माइनस माइनस फोर ब्रैकेट के अंदर इसमें करते हैं, इसके आगे कुछ भी नहीं है तो ये माइनस एट ही रहेगा, माइनस एट हो गया और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, तो माइनस प्लस माइनस तो ये हो गया फोर। तो माइनस माइनस जो होता है वो जुड़ जाता है, लेकिन ये साइन जो है वो माइनस ही रहेगा। तो यहाँ पे एट फोर ट्वेल्व हो गया, तो माइनस ट्वेल्व हो गया, ये माइनस ट्वेल्व। और यहाँ पे ये इसके आगे कुछ नहीं है, ये किसी से मल्टीप्लाई नहीं होगा, तो ये होगा माइनस एट और यहाँ पे इसके आगे ये माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो गया। ब्रैकेट जब खुलता है तो मल्टीप्लाई होता है, तो ये प्लस हो गया, यहाँ पे प्लस। तो यहाँ पे एट में से माइनस एट में से फोर जो है माइनस हो जाएगा, लेकिन आ, साइन जो है माइनस रहेगा, क्योंकि जो बड़ा नंबर का साइन होता है वही साइन रहता है। इसके आगे ये साइन है तो ये साइन जो है एट का है, तो माइनस फोर हो जाएगा यहाँ पे, माइनस फोर। तो माइनस फोर, माइनस ट्वेल्व और माइनस फोर में से बड़ा कौन है, तो बड़ा है माइनस फोर। जो माइनस वाला नंबर होता है, जो छोटा होता है वही बड़ा होता है। तो बड़ा ये हो गया, तो बड़ा का साइन हम लोग कैसे लगाते हैं, इस तरह से लगाते हैं, ये जिधर बड़ा उधर मुँह खुला, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे इस तरह का साइन लगा देंगे। ये हो गया। बी नंबर माइनस थ्री, अब मैं थोड़ा जल्दी बना देता हूँ इसको, ज़्यादा मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा। सेवन और माइनस नाइनटीन, ठीक है, और इस साइड में हो गया fifteen minus eight plus माइनस नाइन, ये हो गया। इसको यहाँ पे ये माइनस रह जाएगा, माइनस थ्री, और ये प्लस सेवन हो जाएगा। यहाँ तो ये खुलेगा तो माइनस रहेगा, माइनस हो गया, तो ये माइनस माइनस जो है जुट जाता है। यहाँ पे नाइनटीन और वन ट्वेंटी हो गया और टू ट्वेंटी टू हो गया, तो माइनस ट्वेंटी टू हो गया, minus twenty two plus seven ये हो गया। और इसमें इधर क्या हो रहा है, यहाँ पे फिफ्टीन हो गया, माइनस एट और ये प्लस माइनस माइनस हो गया नाइन, तो माइनस माइनस कौन है, ये दोनों माइनस है तो ये जुट जाएगा, तो एट एट सिक्सटीन और वन सेवनटीन हो गया, तो यहाँ पे हो गया फिफ्टीन और माइनस सेवनटीन, तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, ट्वेल्व में से टू चला गया तो ट्वेंटी हो गया और सेवन मतलब फाइव बच गया यहाँ, तो फाइव फिर चला गया तो यहाँ पे फिफ्टीन हो गया, तो माइनस फिफ्टीन होगा क्योंकि माइनस का नंबर बड़ा है, और यहाँ पे यहाँ भी माइनस का नंबर बड़ा है, तो यहाँ सेवनटीन में से फिफ्टीन टू होगा तो माइनस टू होगा, तो माइनस टू, तो बड़ा कौन हुआ, फिफ्टीन बड़ा हुआ कि ये बड़ा हुआ, तो माइनस में जो छोटा होता है वही बड़ा होता है, तो इसका मतलब ये बड़ा है, तो यहाँ भी चिन्ह लगेगा इसी तरह का, ये बड़ा, तो ये हो गया, लेस देन हो गया। उसके बाद सी नंबर ले लेते हैं, question number C, twenty three minus forty one हो गया प्लस इलेवन, और इस साइड में दिया हुआ है twenty three minus forty one minus eleven, तो यहाँ पे प्लस प्लस ये दोनों हैं तो ये जुट जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा टू के जगह थ्री और थ्री के जगह फोर, मतलब है कि थ्री फोर थर्टी फोर हो गया माइनस फोर्टी वन, और यहाँ पे क्या हो गया, ये माइनस माइनस ये दोनों जुट जाएगा, तो यहाँ पे फोर्टी और ये forty one plus ten fifty one और वन फिफ्टी टू हो गया, twenty three minus fifty two, तो इसमें से माइनस कर देंगे फोर्टी वन में से इसको माइनस कर देंगे थर्टी फोर, तो यहाँ पे कितना हो गया एलेवन हो गया, एलेवन में फोर सेवन हो गया, और यहाँ पे हो गया थ्री, तो ये कट गया, मतलब इतना ही रहेगा, ये नंबर बड़ा है तो इसको माइनस इसका वाला रहेगा, और यहाँ पे भी नंबर बड़ा है, इसका साइन है तो माइनस, तो ये रहेगा, तो यहाँ पे माइनस करेंगे हम लोग, इससे ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्व में से थ्री नाइन हो गया, और यहाँ पे बच गया फोर, तो फोर में से टू तो टू हो गया, ये भी माइनस रहेगा, ये माइनस हो गया, यहाँ माइनस यहाँ माइनस, तो ये बड़ा होगा, जो छोटा होता है वही बड़ा होता है माइनस में, तो ये इधर लगेगा, तो यहाँ पे हम लोग लगा लेते हैं सी नंबर में, सी नंबर में इधर हो गया, डी नंबर लेते हैं, ये है क्वेश्चन नंबर डी। अब यहाँ पे ये तो प्लस ही रहेगा, थर्टी नाइन हो गया, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ये ये खुलेगा तो माइनस हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे माइनस रहेगा, यहाँ पे ब्रैकेट दे दिया है परेशान करने के लिए, यहाँ दिया हुआ है ताकि गड़बड़ करे बच्चे, यहाँ पे माइनस ही होगा, माइनस फिफ्टीन हो गया, तो माइनस माइनस कौन है, ये माइनस है, जिसके आगे कोई चिन्ह नहीं रहता वो प्लस रहता है, तो ये दोनों जुड़ जाएगा। यहाँ पे इसको जोड़ लेते हैं, फाइव फाइव और फोर नाइन हो गया, यहाँ पे नाइन लिखना होगा, थर्टी नाइन माइनस नाइन हो गया और टू वन थ्री हो गया, ये हो गया, तो ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस प्लस हो गया, ये कट गया तो यहाँ जीरो हो गया। और यहाँ पे इसको करते हैं, यहाँ पे थर्टी सिक्स रहेगा, minus plus minus plus minus हो जाएगा फिफ्टी टू, और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे माइनस माइनस कौन है, माइनस माइनस तो नहीं है, प्लस प्लस है, thirty six thirty six seventy two हो गया। तो यहाँ पे seventy two minus fifty two, तो टू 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 में से टू गया तो जीरो हो गया, और यहाँ सेवन में से फाइव गया तो टू ट्वेंटी, ये प्लस में आएगा क्योंकि ये नंबर बड़ा है और इसका साइन प्लस है, तो ट्वेंटी हो गया। तो बड़ा कौन हुआ, जीरो या ट्वेंटी, तो बड़ा हुआ ट्वेंटी। इस बार ऐसे होगा, तो यहाँ पे डी नंबर में हम लोग चिन्ह लगा देते हैं, डी नंबर में इधर होगा ना, ये ऐसे होगा, हो गया। अब है ई नंबर लास्ट, इसका क्वेश्चन हम लोग पहले लिख लेते हैं। ई नंबर में ये हो गया ई नंबर का क्वेश्चन। यहाँ पे ये माइनस है, ये प्लस है, प्लस है, तो प्लस प्लस जो होता है उसको आपस में जोड़ देते हैं, तो यहाँ इसको जोड़ देते हैं, पहले माइनस टू थर्टी वन को यहाँ लिखते हैं, और यहाँ पे नाइन और वन टेन हो गया, तो प्लस में आएगा तो प्लस रख देते हैं, टेन का जीरो लिख लेते हैं, और वन बच गया हाथ में, सेवन फाइव ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व और वन थर्टीन हो गया, तो वन थर्टी हो गया। तो इसमें से माइनस करेंगे इसको तो कितना आएगा, तो माइनस कर लेते हैं, बगल में माइनस कर लेते हैं, two thirty one one thirty, तो वन हो गया, और जीरो हो गया यहाँ पे, वन हो गया, वन हंड्रेड वन। तो यहाँ देख रहे हैं नंबर ये बड़ा है, इसका साइन माइनस है, तो माइनस वन हंड्रेड वन आएगा, ये हो गया। अब यहाँ पे इसको ये दोनों प्लस है, तो इन दोनों को प्लस कर लेते हैं, यहाँ पे करते हैं वन फिफ्टी नाइन और एट्टी वन, तो प्लस हो गया टेन, जीरो वन हो गया, और थर्टीन हो गया, थर्टीन और वन फोर्टीन, फोर्टीन फोर हाथ में वन बच गया, और ये टू, टू फोर्टी हो गया। तो यहाँ पे minus three ninety nine plus two forty ये हो गया, तो ये माइनस हो जाएगा two forty, three ninety nine minus ये हो गया, तो नाइन बच गया, यहाँ पे फाइव बच गया, और यहाँ पे वन, वन फिफ्टी नाइन। तो बड़ा कौन है, ये बड़ा है, इसका साइन क्या है, माइनस, तो इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस वन फिफ्टी नाइन। तो फिर बड़ा कौन है, ये ये जो छोटा होता है वही बड़ा, दोनों माइनस है तो ये बड़ा है, इधर करेंगे तो यहाँ पे चिन्ह लगा देते हैं ई नंबर में, ये हो गया, कंप्लीट हो गया। अब जो है इस बंदर का काम करना होगा तमाम, तभी काम बनेगा। तो यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं इसको, क्या कह रहा है। ये water tank has steps inside it, एक पानी का टंकी है और उसमें सीढ़ी बना हुआ है, उसमें अंदर की तरफ सीढ़ी बना हुआ है इस तरह से। A monkey is sitting on the topmost step, वह सबसे ऊपर में बैठा हुआ है, बंदर जो है सबसे ऊपर में बैठा हुआ है। The first step, पहला स्टेप में बैठा हुआ है।
The water level is at the ninth step, और नौवां स्टेप में पानी है, मतलब वहाँ तक वो जाता है तो पानी पी सकता है। अब वह पानी पीने के लिए जा रहा है, वन में फर्स्ट में दिया हुआ है he jumps three steps down and then jumps back two steps up. अब ये तो है जानवर में बंदर है, इसीलिए कभी नीचे कूदता है कभी ऊपर कूदता है। यहाँ पे पहले तीन स्टेप नीचे कूद रहा है, उसके बाद दो स्टेप फिर वापस चला जा रहा है ऊपर की ओर। In how many jumps will he reach the water level, तो फिर ये कितना बार उछलेगा कि वो पानी तक पहुंचेगा और पी सकेगा। फर्स्ट नंबर में कह रहा है। उसके बाद सेकेंड नंबर में यहाँ पे कह रहा है आफ्टर ड्रिंकिंग वाटर, पानी पीने के बाद he wants to go back, अब वो वापस फिर जाना चाह रहा है। For this he jumps four steps up and then jumps back two steps down. अब वहाँ से वो रिटर्न जाते समय चार स्टेप उछल के चढ़ता है और फिर दो स्टेप नीचे चला जाता है, फिर उछलता है। आ, अगर कोई दूसरा जानवर होता तो सीधा वो आराम से चला जाता और फिर आराम से नीचे आ जाता, लेकिन ये बंदर दे दिया है परेशानी का नाम। तो यहाँ पे दो स्टेप वो फिर से नीचे चला जाता है, चार स्टेप ऊपर गया फिर दो स्टेप नीचे चला गया। In how many jumps will he reach back the top step, तो फिर कितनी बार वो जंप करेगा कि वो ऊपर जहाँ था वहाँ पे पहुँच जाएगा। ये दूसरा नंबर में पूछा गया। अब तीसरा नंबर में यहाँ पे दिया हुआ है if the number of steps move down is represented by negative integers and the number of steps moved up by positive integers. यहाँ पे बतला रहा है कि जैसे ये नीचे की तरफ जाता है, डाउन स्टेयर में, डाउन स्टेप में जाता है, तो उसको माइनस से रिप्रेजेंट किया गया है, नेगेटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट किया गया है। और जब ऊपर की ओर जाता है तो उसको प्लस, पॉजिटिव इंटीजर से उसको बतलाया जाता है, रिप्रेजेंट किया जाता है। Moves in part one, part one और पार्ट टू, पार्ट वन ये हो गया, पार्ट टू ये हो गया। बाय कंप्लीटिंग द फॉलोइंग, तो इसको कंप्लीट किया गया है इस तरह से। इसको कंप्लीट करने के लिए कह रहा है इस तरह से, जैसे कि नीचे की ओर कूदता है तो माइनस थ्री और फिर ऊपर की ओर जाता है तो प्लस टू, इस तरह से करते हुए जाता है तो लास्ट में माइनस एट आएगा। इस तरह से कितना बार में एट आएगा, एक हो गया। और दूसरा यहाँ जब वो ऊपर की ओर जा रहा था उस समय चार ऊपर की ओर कूदता था और दो नीचे की ओर चला जाता था, तो फोर माइनस टू इस तरह से दिया हुआ। ये कितना बार होगा कि ये प्लस एट आ जाएगा। In A the sum minus eight represents going down by eight step. A में यहाँ पे जो दिखाया गया है इसको जब कंप्लीट होगा तो इसमें माइनस एट दिखाया गया है, तो डाउन स्टेयर के लिए दिखाया गया है, मतलब नीचे स्टेप्स के लिए, नीचे उतरने के लिए। So what will the sum eight in B, तो बी नंबर में इस तरह से जो एट आया है उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, क्या रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे डाउन स्टेप दिखाया गया तो यहाँ पे अप स्टेप हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तब हम लोग यहाँ से इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन ले लेते हैं।
यहाँ पे थोड़ा सा जो ध्यान रखना है, कॉन्सेंट्रेट करना है, अदरवाइज जो है इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। थोड़ा सा उलझाने वाला क्वेश्चन है ये। सबसे पहले बंदर को जो है नाइन्थ स्टेप पे नीचे उतरना है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम स्टेप बना लेते हैं, यहाँ पे सीढ़ी एक बना लेते हैं, उससे हमको ज़्यादा समझ में आएगा। अब यहाँ पे बन गया ये सीढ़ी, यहाँ पे ये फर्स्ट स्टेप है। फर्स्ट स्टेप का मतलब है कि यहाँ पे इसके ऊपर हो गया one first step, second, second step ये हो गया, third, fourth, fifth, seven, sixth हो गया, सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ में जैसे ही पहुंचता है या नौवां स्टेप में जैसे पहुंचता है, यहाँ पे इसको पानी मिलता है, इसीलिए पानी का पिक्चर बना दिया है। अब समझने में प्रॉब्लम नहीं होगा। He has to reach at ninth step, उसको नाइन्थ स्टेप तक जाना है। तो नाइन्थ स्टेप तक जाना है तो फर्स्ट में वो कूदता है नीचे की ओर तीन स्टेप और फिर दो स्टेप ऊपर की ओर चला जाता है। तो फर्स्ट जंप लेना है, फर्स्ट जंप वो जंप करता है जिस हिसाब से उसी तरह से हमको बनाते जाना है। फर्स्ट जंप, फर्स्ट जंप में क्या होता है, वन पे है वो, वन स्टेप और प्लस वो तीन स्टेप कूदता है, प्लस थ्री यहाँ पे है तो वन टू थ्री, तो थ्री में ये फोर्थ स्टेप चला जाता है, तो इक्वल टू थ्री और वन फोर हो गया, फोर्थ स्टेप ये हो गया। अब सेकंड जंप लेगा, सेकंड जंप इसको इस तरह से कर देते हैं, तो फोर्थ स्टेप पे है फोर्थ, और अब जो है वो फिर बैक चला गया, बैक मतलब माइनस हो गया, तो फिर क्या हो जाएगा वो टू स्टेप पे चला गया, यहाँ था वन टू, तो यहाँ टू स्टेप पे आ गया, टू सेकेंड हो गया, सेकेंड स्टेप यहाँ भी ऐसे कर देते हैं, पता चल जाएगा आप लोगों को। और यहाँ पे अब थर्ड स्टेप लेगा वो, थर्ड जंप लेगा, थर्ड जंप इक्वल टू अभी सेकेंड पे है टू प्लस हो जाएगा three equal to fifth step वो चला जाएगा, मतलब कहाँ था वो टू में था, तो वन टू थ्री ये फिफ्थ स्टेप स्टेप है, यहाँ पे आ गया फिफ्थ पे। अब नेक्स्ट लेगा फोर्थ जंप, फोर्थ जंप तो फिफ्थ में है, अब क्या होगा वो बैक चला जाएगा, यहाँ पे है वन टू, यहाँ पे फाइव माइनस टू माइनस हो गया, तो यहाँ पे थर्ड स्टेप पे चला जाएगा, थर्ड स्टेप्स ये है। अब यहाँ पे फिफ्थ में था वन टू, यहाँ पे है, अब फिफ्थ जंप लेगा, फिफ्थ जंप थर्ड में था तीन प्लस तीन, अब यहाँ पे इक्वल टू सिक्स, ये इतना स्टेप में पहुंचेगा, सिक्स यहाँ पे था तो वन टू थ्री ये सिक्स में चला गया। उसके बाद सिक्स जंप लेगा, सिक्स्थ जंप इक्वल टू सिक्स में था, अब बैक टू स्टेप जाएगा वन टू, तो सिक्स में था माइनस टू हो गया इक्वल टू फोर्थ स्टेप्स, ये हो गया। उसके बाद यहाँ से फोर्थ के बाद वन टू थ्री, अब यहाँ पे seventh jump equal to four पे है, प्लस थ्री लेता है तो इक्वल टू क्या हो जाएगा सेवन्थ, वो सेवन्थ स्टेप पे पहुँच जाएगा। यहाँ पे आ गया, अभी यहाँ पे है, अब फिर वन टू बैक पे चल जाएगा, यहाँ से सेवन्थ एट्थ, एट्थ जंप में वो सेवन पे है और फिर बैक किया दो तो वो फिफ्थ स्टेप पे पहुँचेगा। यहाँ पे गया, अभी यहाँ पे है वन टू थ्री, अब फिर नाइन्थ जंप यहाँ पे फाइव पे है, अब फिर आगे बढ़ेगा plus three equal to eighth, अभी नाइन्थ स्टेप पे नहीं पहुँचा तो यहाँ पे एट्थ स्टेप पे पहुँच गया। अब यहाँ पे है, फिर बैक जाएगा one two, tenth step tenth jump equal to eight पे है और फिर बैक हुआ टू स्टेप, तो यहाँ पे हो गया सिक्स्थ स्टेप पे अब है, अब यहाँ पे है, यहाँ, अब यहाँ से वन टू थ्री, अब नाइन्थ स्टेप पे पहुँच जाएगा, यहाँ पे उसको पानी मिल जाएगा। तो यहाँ पे एलेवेंथ जंप, एलेवेंथ जंप लेगा और यहाँ सिक्स पे है प्लस थ्री, तो नाइन्थ स्टेप नाइन्थ स्टेप पे पहुँच गया इतना, तो यहाँ पे इसको पानी मिल जाएगा इतना। इस, इसका मतलब है कि इतना स्टेप उसको, इतना जंप उसको लगाना पड़ेगा, कितना एलेवन बार जंप करना पड़ेगा। तो इसको यहाँ पे लिख देते हैं, इस तरह से हम लोग देखते हैं दस, इस तरह से हम लोग देखते हैं दस he will reach at ninth step in eleventh jump. इस तरह से वो ग्यारह बार जंप करने पर, इलेवन बार जंप करने पर नाइन्थ स्टेप में पहुंच पाएगा। एक आंसर ये हो जाएगा वन नंबर का। उसके बाद यहाँ पे वन नंबर दे देते हैं, ये वन नंबर का था तो ये वन नंबर का आंसर हो जाएगा। अब टू नंबर में वो फिर से रिटर्न बैक करेगा, तब किस तरह से वो जंप लगाता है। यहाँ पे टू नंबर ले लेते हैं और अब उसको वापस जाना है तो यहाँ लिख लेते हैं नाउ ही विल, यहाँ पे भी एक छोटा सीढ़ी बना लेते हैं, एक्चुअली पेपर चेंज हो गया है। चलिए यहाँ पे स्टेप बन गया है। अब इस यहाँ पे बंदर जो है यहाँ पे है, यहाँ पानी है, नाइन्थ स्टेप है, ये बंदर यहाँ पे है। तो फर्स्ट जंप में ये पहले चार स्टेप चढ़ता है और फिर दो स्टेप नीचे उतर जाता है। तो फर्स्ट जंप लेते हैं, फर्स्ट जंप इक्वल टू ये नाइन पे है, ठीक है, नाइन नाइन पे है तो इसको जाना है, फर्स्ट वन पे जाना है, तो यहाँ पे हो जाएगा, ये घटते जाएगा, ये माइनस फोर हुआ, इक्वल टू कितना, कहाँ कहाँ पे जाएगा ये, ये देखिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये फिफ्थ स्टेप पे चला गया, यहाँ पे फाइव हो गया, नाइन में से माइनस फोर हुआ तो फाइव, ये फिफ्थ स्टेप पे चला गया। तो अब सेकेंड जंप लेगा, सेकेंड जंप यहाँ पे लेते हैं इक्वल टू, तो यहाँ पे अभी फाइव पे है और फिर ये इधर जाएगा, टू बैक जाएगा, वन टू मतलब सेवन पे चला जाएगा तो टू प्लस हो जाएगा, plus two equal to seventh step पे अभी वो है। अब थर्ड जंप लेगा, थर्ड जंप अभी सेवन पे है तो सेवन और फिर यहाँ पे इधर जाएगा ये, तो यहाँ सेवन हो गया, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा equal to third, third step पे ये पहुँच गया। अब फिर फोर्थ जंप यहाँ पे लेगा, तो अभी थर्ड पे है, थर्ड, तो यहाँ बैक होगा, फिर यहाँ से वन टू फिफ्थ स्टेप में चला जाएगा, यहाँ पे थर्ड पे है और फिर प्लस टू, तो यहाँ पे फाइव मतलब फिफ्थ स्टेप हो जाएगा, फिफ्थ स्टेप यहाँ पे चला गया। अब जो है फिर फोर स्टेप अप जाएगा फिफ्थ जंप में, ये फिफ्थ जंप हो गया इक्वल टू अभी यहाँ पे है प्लस यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस, तो माइनस फोर तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन आ गया, मतलब फर्स्ट स्टेप ये पहुँच गया, फर्स्ट स्टेप पहुँच गया, वहीं पे जाना था, अब वो बैक आएगा नहीं, टॉप स्टॉप पे, टॉप स्टेप पे पहुँच चुका है। तो कितना जंप लेना पड़ा, one two three four five, five jump लेना पड़ा। इस प्रकार से हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं दस, तो यहाँ पे इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं thus he will reach on first step in fifth jump, वो पाँच जंप में वो पहले स्टेप पे पहुँच जाता है। तो ये सेकंड का आंसर हो जाएगा। और थर्ड में इस तरह से रिप्रेजेंट करने के लिए दिया हुआ है, इसको फुलफिल करने के लिए दिया हुआ है, यहाँ पे इसको कंप्लीट करने के लिए दिया हुआ है। तो इस कंप्लीट कैसे होगा, एक्चुअली ये जो है स्टेप वन और स्टेप टू में हम लोग जो बनाए और इसमें एलेवन स्टेप आया और इसमें फाइव स्टेप आया। तो फर्स्ट में एलेवन स्टेप आया था ए नंबर वाला, ये जो फर्स्ट वाला जो बतला रहा है वही ए नंबर वाला है, और ये बी नंबर, ये सेकंड पार्ट जो है ये बी नंबर वाला है। तो यहाँ पे जितने स्टेप आया है उतना बार इसको हम लिख देंगे। तो यहाँ पे ए नंबर वाला लिख लेते हैं। ए नंबर में जैसे दिया हुआ है यहाँ पे माइनस थ्री प्लस टू और फिर खाली जगह दिया हुआ है, फिर ऐसे ही चलते जाएगा minus two minus three plus two. ये कितना बार जाएगा, ये एलेवन स्टेप वहाँ पे लिए थे तो ये एलेवन बार जाएगा, वन टू थ्री फोर हुआ, फिर फाइव सिक्स हो गया, सेवन, एट हो गया, नाइन, टेन हो गया, ये और एलेवन हो गया। इतनी बार हम लोग को लेना है। तो इतना लेने से इक्वल टू ये माइनस एट आएगा। आप कैलकुलेट करके अगर देखते हैं तो ये माइनस एट आएगा। उसके बाद बी में यहाँ पे जिस तरह से दिया हुआ है, इसमें सेकंड वाला में फाइव स्टेप आया था, तो इसमें हमको फाइव बार लेना है, तो दो बार ऑलरेडी यहाँ लिखा हुआ है, फोर माइनस टू ये टू हो गया, फिर प्लस, ये प्लस में ऑलरेडी है तो फर्स्ट पहले जो है प्लस लिखा नहीं जाता है, तो फोर माइनस टू हो गया, तो प्लस फोर माइनस टू कितना स्टेप हुआ, चार स्टेप, और फिर प्लस फोर फाइव स्टेप हो गया, इक्वल टू यहाँ पे एट आ जाएगा। इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे लास्ट में दिया हुआ है so what will the sum eight in B represent, तो बी में सम को किस प्रकार से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, तो यहाँ पे यहाँ पे माइनस एट को रिप्रेजेंट किया गया है डाउन स्टेप के लिए, और यहाँ पे डाउन के जगह सिर्फ अप कर देना है, बस ये लिखना है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, तो यहाँ पे इस तरह से हम लिख सकते हैं, thus the sum eight in B represents going up by eight steps. उसमें ए में डाउन स्टेप दिखाया गया है, डाउन के जगह सिर्फ अप कर देना है और उसी तरह से लिख देना है, तो ये आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर का। तो यहाँ पे एक्सरसाइज 1.1 पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, और इसी तरह का और भी वीडियो हमारे चैनल में अदर सब्जेक्ट का भी आते रहता है, आप हमारे चैनल में बने रहें, सब्सक्राइब करके रखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसके और भी क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।